दोस्तों, कल दो राज्यों में चुनाव होने जा रहा है, छत्तीसगढ़ और मिजोरम। इन दो राज्यों में कल चुनावी आगाज शुरू हो जाएगा, फिर बचेगा तीन राज्य। लेकिन उससे पहले चलते हैं आपको लेकर यूपी, यानी कि बाबा के उत्तर प्रदेश। बाबा इन दिनों भाजपा के स्टार प्रचारक बने हुए हैं, हर तरफ स्टार बनकर प्रचार कर रहे हैं। yogi adityanath कह रहे, कहते हुए थक नहीं रहे कि भाजपा ने कितना विकास किया है। भाजपा जब से सत्ता में आई है सिर्फ और सिर्फ विकास की गंगा बहती हुई नजर आ रही है। ऐसी गंगा कि वहां पर हजारों हजार शिक्षक डुबकी लगा रहे हैं। जी हाँ दोस्तों, यकीन नहीं हो रहा है कैसे डुबकी लगा रहे हैं, तो चलिए आपको यकीन दिलाते हैं कि कैसे उन हजार शिक्षक जो है वो उत्तर प्रदेश की सरकार के विकास में अपना विकास ढूंढ रहे हैं, क्योंकि उनको विकास मिल ही नहीं पा रहा है। yogi adityanath राजस्थान जाकर वहां की जनता को भाजपा के विकास के बारे में बता रहे हैं, छत्तीसगढ़ जाकर भाजपा के विकास के बारे में बता रहे हैं, लेकिन अपनी ही उत्तर प्रदेश में अपनी ही जनता को अपने ही विकास के बारे में नहीं बता पा रहे हैं। क्यों? क्योंकि विकास कहीं गुम हो चुका है। कागजों में, पोस्टरों में, बैनरों में और मंचों पर ऐसे ऐसे विकास आपको दिखाए जाएंगे जुबानी तौर पर, और आंखों का शौक पूरा करने के लिए वो पूरी तरीके से रंगीन पोस्टर चिपका देंगे कि हमने ये किया, हमने वो किया, हमने आपको ये दे दिया, हमने आपको वो दे दिया, हमने पूरा का पूरा खजाना खाली कर दिया सिर्फ और सिर्फ जनता के लिए, जनता के हित में। लेकिन वही जनता बार-बार भाजपा के दफ्तर का चक्कर काट रही है, वही जनता भाजपा के दफ्तर पर जाकर घसीट खा रही है, क्योंकि अब भारतीय जनता पार्टी के विकास का पोल जो है शायद खुलता हुआ नजर आ रहा है, क्योंकि जिस तरीके से उत्तर प्रदेश के शिक्षक एक दो सौ नहीं, ढाई सौ नहीं, पांच सौ नहीं, बल्कि उन हजार शिक्षक जो है इन दिनों भाजपा के विकास की गंगा में डुबकी लगाते हुए नजर आ रहे हैं। ऐसी डुबकी लगा रहे हैं कि भाजपा के दफ्तर का घेराव कर लिया, और उस दफ्तर का घेराव करने के बाद उत्तर प्रदेश की पुलिस जो है, उत्तर प्रदेश वाली पुलिस, उन्हें घसीट घसीट कर डिटेन करती हुई नजर आ रही है। दरअसल मैं कुछ खबर आपको दिखाना चाहूंगी कि उत्तर प्रदेश का विकास जो है yogi adityanath छत्तीसगढ़ और दूसरे राज्यों में जाकर खूब तेजी से फैला रहे हैं कि हमने ये विकास कर दिया, हमने वो विकास कर दिया, लेकिन अपने राज्य में किस तरीके से शिक्षकों के साथ सुलूक हो रहा है, कैसे उनके साथ व्यवहार हो रहा है, ये टीवी नाइन उत्तर प्रदेश की तरफ से एक वीडियो शेयर किया गया है। टीवी नाइन क्या दोस्तों, तमाम न्यूज चैनल पर अभी यही वीडियो दिखाया जा रहा है। हालांकि ट्वीट करके क्या लिखा है ये देखना सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है। सबसे पहले मैं आपको ट्वीट पढ़कर बताऊं टीवी नाइन की तरफ से क्या लिखा है।
टीवी नाइन लिखता है कि BJP कार्यालय पर हजार शिक्षक अभ्यर्थी का प्रदर्शन, अड़सठ सौ पिछड़े दलित अभ्यर्थी का नियुक्ति पत्र की मांग को लेकर प्रदर्शन। लंबे समय से नियुक्ति पत्र की मांग कर रहे हैं। पुलिस ने अभ्यर्थियों को गिरफ्तार कर भेजा गया इको गार्डन, यानी कि उन्हें गिरफ्तार करके इको गार्डन में भेज दिया है। तो ये है उत्तर प्रदेश का उत्तम वाला विकास, जहां पर अगर आप रोजगार मांगने जाएंगे, BJP का दफ्तर घेरने जाएंगे, प्रधानमंत्री माफ कीजिएगा सीएम आवास घेरने जाएंगे, सीएम दफ्तर घेरने जाएंगे, तो पुलिस आपको घेर कर सीधे गिरफ्तार करेगी और इको गार्डन पहुंचा देगी। हो सकता है कि इतने सारे, इतनी बड़ी तादाद है दोस्तों, तो गार्डन में ही लोगों को गिरफ्तार किया जा सकता है, क्योंकि जेल तो फुल हो जाएगा। उन हजार शिक्षकों का एकाएक करके अचानक BJP दफ्तर पर धावा दे देना, तो जेल में जगह तो कम ही पड़ जाएगा ना। तो शायद ऐसे ही नजारा, ऐसे ही तस्वीर उत्तर प्रदेश में देखने को मिल रहा है, जहां पर बेरोजगार युवाओं को रोजगार देने की बड़ी-बड़ी बातें और बड़े-बड़े लेटर लेकर प्रधानमंत्री जी ये बताने की कोशिश कर रहे थे चंद महीने पहले कि वो बेरोजगार युवाओं के बारे में कितना सोचते हैं, उनको ऑफर लेटर बांटते हुए नजर आ रहे थे। लेकिन वो कौन से बेरोजगार युवा हैं जिनको ऑफर लेटर मिला, लेकिन जो रोजगार मांगने की चाहत में BJP दफ्तर पर जा रहे हैं तो उन्हें पुलिस का घसीट मिल रहा है, पुलिस उन्हें घसीटती हुई नजर आ रही है। तो ये हालात बन गए हैं। दूसरों को सुनाने के लिए कहानियां बहुत अच्छी है, लेकिन जब अपने ही राज्य में लोग आईना दिखाने पहुंचते हैं तो वो कहानी दोस्तों शायद इनके आंखों तले से जो है निकल कर चली जाती है कि ये कोई खबर है, ये कोई लोग है, इन्हें तो ये मांगने आए होंगे, जरूर इन विपक्ष ने कोई साजिश की होगी, नहीं तो BJP के शासन में सब तो खुश है, हर कोई खुश है, हर कोई रोजगार पाकर इतना खुश है, इतना खुश है कि जबरदस्ती का लोग बैठ गए हैं धरना देने के लिए, प्रदर्शन करने के लिए, क्योंकि इनके पास कोई काम थोड़े ना है, बेरोजगार है और बेरोजगारों के पास काम कहाँ होता है, वो BJP का दफ्तर घेर लेते हैं। तो शायद ऐसा ही करते हुए नजर आ रहे होंगे, yogi adityanath को बदनाम करने की कोशिश कर रहे होंगे, भाजपा सरकार को बदनाम करने की कोशिश कर रहे होंगे, क्योंकि BJP ने तो बहुत विकास किया है, इतना विकास किया है, इतना विकास किया है कि विकास भी बोल रहा है अब बस करो, इतना विकास मत करो। दोस्तों इस पूरे रिपोर्ट को लेकर आप क्या सोचते हैं, आपकी क्या राय है, हमें कमेंट करके जरूर बताइएगा। साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें।